तो हलो नमस्तिया स्थेकार केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली मैं मैंहापर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की यह करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर यह लॉक्डाउन हुआ जब यह लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया क्योंकि यहाँ प और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहाँ पर हमने एक रूल बनाया कि यहाँ पर जो है वो यहीं पर आएगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेटर दूर एक गाउं में बेजा राशन करीदे के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने का उन्से कि यह मास पेंड़ो और यह मास पेंड़ो तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया पर आ और नहायती बेवकूफी की चीज़ की दिमाग से निकल गया है और सोचा के बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात अब और से सुन नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सियम खो देना होप खो देना वो उससे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसके बात ये समझ में आजाती है कि हमने ःत्यात नहीं रखा गलती हमसे हो गई। और जो नेगिटेव है और रेत्यात नहीं रख रहे हैं वह जल प्ॉसिरीश हो जाएंगे ये गैरंटी है और फिर अपने पूरे खान्दान को यह भीमारी दे देंगे। खान्दान से Pend Brasiliaorius को महले से शेहर को, शेहर से पुरे हंदुस्तान को. क्या कहा रह बाहर मत जाए सोशल्गिजेरिंज ना करो, यही कई है ना, दोस्ट यारों से ना मिलो, आईजिलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो, परिवार के साथ रख गुसारो. इस सब किस के लिए? उनके लिए? नहीं हम सब के लिए नमास पढ़ना एक घर पे पढ़ो बुजापाट करनी घर पे करो बच्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सब को है लेगिन क्या कोई मनना चाता है? ये यहाँ पर आके ये बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाते हो स्टार्टिंग विथ योन फैमिली तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताव पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो कि government की बात नहीं सुन रहे, कि वो सही है, गलत है, correct है, wrong है, negative सोच रहे हैं या positive सोच रहे हो, अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लॉकडाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वायरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते गुरूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठ्ठों पर डंडा नहीं मर आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका है आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो, अकेले जाओ गवर्मिन ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वह अठारा अठारा घंटे काम कर रहे हैं किस के लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोटने के लिए नहीं, करोना वाइरस को भैलने से रोकने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपाथ, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती, आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभारें, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पे बैठें, और वो भी आप नहीं निभारें, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो, उन्होंने निकलना शुरू करती है, ख़वाल है, अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी आप उनकी भी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, ये कमार है, डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सेज आपकी जान बचाने के लिए आए, और आपने उन पर पत्तर बरसा दिया, जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वा, वो हॉस्पिटल से भाग रहा है, आप में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा, वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे, देखो मैं उनकी बास समझता हूं, जिनके पास कुछ खाने को नहीं है, बच्चों को खिलाने को नहीं है, अब उन्हें मैं सलाम करता हूं, क्योंकि वो भी ये जान इसे दिल से जुड़ा है, लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी फैली जानी है, अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते, अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते, तो हजारों पुलीस वालों को, हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया है लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकतवर हो आप बड़े भादूर हो आप कि इतने भादूर इतने तकतवर हो आप कि आप अपने परिवार वानों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप क्यों आप यम्राज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनन इल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसके भी दोई है एक पहलू ये है कि हम सब रहें दूसरा पहलू ये है कि कोई ना रहे आप रिसाइड करो और सब शुक्रिया दा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दूआ करो कि वो नौबत ना आए जहां पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे भनेवाद